हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट्स? मैं आशा करता हूं आप बहुत अच्छे से होंगे। तो welcome to Saifia online classes. तो आज हम चैप्टर फोर विकास की अवधारणा एवं इसका अधिगम में संबंध, ये part five stages of development बाल विकास ये लेकर उपस्थित हुए हैं। तो चलिए आज हम सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि कौन-कौन से मनोवैज्ञानिक इन अवस्थाओं के बारे में क्या-क्या कहते हैं, क्या-क्या मत देते हैं, ये पढ़ लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, ये बड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। इसमें बच्चों को अक्सर चूँकि जितनी भी किताबें आप पढ़ेंगे उनमें सब में अलग-अलग आंकड़े मिलते हैं, ठीक है। जिससे भी आप टीचर से बात करेंगे वो कोई कुछ बताएगा आपको, कोई कुछ बताएगा। तो इस वीडियो को अगर आप अंत, शुरू से अंत तक देखेंगे तो आपके हंड्रेड परसेंट डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको सारी बातें प्रूफ के साथ और एक एक लॉजिक बताऊंगा कि ऐसा क्यों है और ऐसा क्यों नहीं है, जो आपको कोई नहीं बता पाएगा। ये मेरी गारंटी होगी, राइट। चलिएगा तो ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो बाल विकास है उसकी जो अवस्थाएं होती हैं मनोवैज्ञानिकों के अनुसार अलग-अलग अवस्थाएं होती हैं। एक बाल विकास के अनुसार होती हैं इन जनरल, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि जो मनोवैज्ञानिक हैं वो किस-किस अवस्था को उस क्या-क्या मानते हैं और वो उसकी अवधि के बारे में अपना क्या मत देते हैं। तो पहले हम ये पढ़ लेते हैं। तो विकास की प्रक्रिया के अंतर्गत बालक को विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरना पड़ता है। विकास की इन विभिन्न अवस्थाओं के संबंध में मनोवैज्ञानिक एकमत नहीं है। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के अनुसार विकास की अवस्थाएं निम्न प्रकार हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रॉस के अनुसार। तो ये सब मनोवैज्ञानिक हैं, आपकी स्क्रीन पर देख लीजिएगा। तो रॉस के अनुसार विकास की अवस्थाएं निम्न प्रकार हैं। वो शैशव अवस्था को एक से तीन वर्ष मानते हैं और पूर्व बाल्य अवस्था को तीन से छः वर्ष, उत्तर बाल्य अवस्था को छः से बारह और किशोरावस्था को बारह से अट्ठारह। तो पहले ये भी जान लीजिएगा, कई बच्चे इंग्लिश मीडियम के भी होते हैं या उनकी समझ में नहीं आता कि सर ये पूर्व क्या होता है, उत्तर क्या होता है, ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए, इसका पूर्व का मतलब होता है अर्ली चाइल्डहुड, तो इसे हम अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं और इसे हम कहते हैं लेट चाइल्डहुड। तो यहाँ पे उत्तर का मतलब बाद वाला है, ये पहले वाला है अर्ली और ये लेट। तो ये है अर्ली चाइल्डहुड और ये क्या है, ये है आपका लेट चाइल्डहुड। दोनों में डिफरेंस होता है। देखो तीन से छः ये पहले का हो गया, अब छः से बाद में क्या होगा, बाद वाला होगा, तो उत्तर का मतलब बाद वाला होता है, इसको ऐसे याद कर लो, ठीक है। किशोरावस्था बारह से अट्ठारह वर्ष उन्होंने मानी है। बाल विकास और बाल अध्ययन की दृष्टि से श्रीमती हरलोक के द्वारा किया गया वर्गीकरण सामान्य माना जाता है, मतलब श्रीमती के द्वारा ज़्यादा माना जाता है, वो एक अलग बात है, लेकिन बाल विकास इसके अलावा भी कुछ और मानता है, क्योंकि यहाँ पे जो मत है बाल विकास के संदर्भ में वो श्रीमती हरलोक का है, तो हरलोक के ही परिप्रेक्ष्य में आप पढ़िएगा इसको, ठीक है। इसके अनुसार बाल विकास की अवस्थाएं निम्न प्रकार हैं, ये क्या कहती हैं इनको देख लीजिएगा।
ये कहती हैं गर्भावस्था गर्भाधान से जन्म तक, शैशवावस्था जन्म से दो सप्ताह तक, बचपना अवस्था तीसरे सप्ताह से दो वर्ष तक, पूर्व बाल्य अवस्था ये मैं आपको बता चुका हूँ पूर्व क्या होता है, अर्ली चाइल्डहुड, ये तीसरे वर्ष से छः वर्ष तक, और उत्तर बाल्यावस्था इन लेट चाइल्डहुड मतलब सातवें वर्ष से बारह वर्ष तक, और वय संधि ये मैं डिटेल में आपको बताऊंगा, ये बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक, और पूर्व किशोरावस्था तेरह से सत्रह वर्ष तक, और उत्तर किशोरावस्था अट्ठारह से इक्कीस वर्ष तक, प्रौढ़ावस्था इक्कीस से चालीस वर्ष तक, और मध्य अवस्था इक्कीस से साठ वर्ष तक, और वृद्धावस्था साठ वर्ष के बाद। ये साठ वर्ष के बाद में वृद्धावस्था को मानती हैं। अब देखिएगा इसी क्रम में हम देख लेते हैं कॉल्सनिक। तो कॉल्सनिक के अनुसार क्या है, ये भी एक मनोवैज्ञानिक है, इनको भी देख लीजिए। ये मानते हैं गर्भाधान से जन्म तक, जन्म से पूर्व की अवस्था, क्लियर। और शैशवावस्था को मानते हैं क्या, जन्म से तीन चार सप्ताह तक, प्रारंभिक शैशवावस्था एक अथवा दो महीने से पंद्रह दिन तक, उत्तर शैशवावस्था पंद्रह से तीस महीने तक, पूर्व बाल्यावस्था तीस महीने से पाँच वर्ष तक, मध्य बाल्यावस्था पाँच वर्ष से नौ वर्ष तक, और उत्तर बाल्यावस्था नौ वर्ष से बारह वर्ष तक, और किशोरावस्था बारह वर्ष से इक्कीस वर्ष तक। अब हम देख लेते हैं शैले जो मनोवैज्ञानिक हैं वो क्या कहते हैं, उनको भी देख लीजिएगा। शैले के अनुसार है शैशवावस्था एक से पाँच वर्ष तक, और बाल्यावस्था पाँच से बारह वर्ष तक, किशोरावस्था बारह से अट्ठारह वर्ष तक। और कोल को देख लेते हैं, मनोवैज्ञानिकों के मत बता रहा हूँ अभी मैं आपको। तो कोल के अनुसार शैशवावस्था जन्म से दो वर्ष तक, प्रारंभिक बाल्यावस्था दो से पाँच वर्ष तक, मध्य बाल्यावस्था बालक की जो होती है वो छः से बारह और बालिकाओं की छः से दस वर्ष तक, पूर्व किशोरावस्था बालक की तेरह से चौदह वर्ष तक और बालिकाओं की ग्यारह से बारह वर्ष तक मानी जाती है। और आरंभिक किशोरावस्था बालक की पंद्रह से सोलह और बालिकाओं की बारह से फोर्टीन ईयर्स तक, ठीक है। मध्य किशोरावस्था सत्रह, बालक की सत्रह से अट्ठारह और बालिकाओं की पंद्रह से सत्रह तक। उत्तर किशोरावस्था बालक की उन्नीस से बीस और बालिकाओं की अट्ठारह से बीस वर्ष तक मानी जाती है कोल के अनुसार। प्रारंभिक प्रौढ़ावस्था इक्कीस से चौंतीस वर्ष तक, मध्य प्रौढ़ावस्था पैंतीस से थर्टी नाइन ईयर्स तक और उत्तर प्रौढ़ावस्था पचास से चौंसठ वर्ष तक, आरंभिक वृद्धावस्था पैंसठ से चौहत्तर तक यानी सेवेंटी फोर, और वृद्धावस्था वो मानते थे क्या सेवेंटी, कोल, कोल के अनुसार क्या है ये सेवेंटी फाइव वर्ष के आगे की आयु को वृद्धावस्था मानते हैं। तो ये मत आपके सामने रखे हैं मैंने। अब देख लेते हैं हम अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ से कहानी शुरू होती है। बाल विकास सिलेबस के अनुसार देखिए, अगर आपके पेपर में किसी भी मनोवैज्ञानिक का नाम देकर पूछा जाए कि बताइए हरलोक के अनुसार बाल्य अवस्था, किशोरावस्था या शैशव अवस्था की अवधि क्या है, तो आपको फिर उस तालिका के अनुसार आंसर देना होगा। कॉल के किसी भी मनोवैज्ञानिक के नाम के साथ आए तो फिर आपको उन मनोवैज्ञानिक की जो तालिकाएं हैं वो लर्न करनी होंगी, उसी के हिसाब से देना पड़ेगा। लेकिन टेट के एग्जाम में बहुत ही रेयर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। बाल विकास के जनरल क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। K V S D S S B में डिटेल में पूछा जाता है साइकोलॉजी, वहाँ इसके चांसेस ज़्यादा रहते हैं, मगर टेट के एग्ज़ाम में बहुत ही कम किसी भी किसी भी मनोवैज्ञानिक का नाम दे के पूछते हैं। कभी एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभार, वैसे 99% पूछा नहीं जाता, वो यहीं से पूछा जाता है इन जनरल बाल विकास। तो बाल विकास के जो टेट भी मानता है, ठीक है ना, ये वो आंकड़े हैं जो आपको बिल्कुल आपको पेपर में मिलेंगे और जिसमें आपको किसी मनोवैज्ञानिक का नाम नहीं होगा, ठीक है। तो आपको फिर ये वाला फॉलो करना है चार्ट जो मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। गर्भावस्था 0 से जन्म तक, यानी समय इसका 9 महीने होता है, और शैशवावस्था जन्म से 5 वर्ष तक या फिर 6 वर्ष तक। एक पेपर में जन्म से 5 वर्ष तक दिया है और एक में दिया है 5 से 6, तो दोनों को ही माना गया है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। 4 वर्ष तक नहीं माना जाएगा, एक ये 0 से कभी नहीं माना जाएगा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे बाल विकास की जनरल बात कर रहा हूँ जो टेट मानता है, ठीक है। चलिए, और बाल्यावस्था मानी जाती है 6 या 5, ऐसे कह लीजिए 5-6 वर्ष से 12 या 13, ठीक है, ये बाल्यावस्था होती है। तो कई बार पेपर में वो 5 से 12 दे देगा, कई बार वो 6 से 13 दे देगा, तो ये दोनों ही ठीक हैं, ठीक है। चलिए, ये पेपर में आए भी, भी है, मैं आपको जब बताऊंगा कि कौन सा क्वेश्चन किस ईयर में पूछा था, मैं आपका इसका प्रूफ भी दूंगा, ठीक है। चलिए, किशोरावस्था जो है वो 13 वर्ष से 18 वर्ष तक मानी जाती है, तो फिक्स होती है बिल्कुल। और प्रौढ़ावस्था जो मानी जाती है वो 19 वर्ष से ऊपर मानी जाती है। यही अवस्थाएं, और इसमें भी 3 के बारे में आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, ये ज़्यादा आती हैं। शैशव अवस्था, ठीक है। अब शैशव अवस्था में जो बच्चे का शारीरिक विकास कैसे होता है, नैतिक विकास कैसे होता है, सामाजिक विकास कैसे होता है, ठीक है ना। अब सामाजिक विकास में आप पढ़ेंगे भाई इसका जो प्राथमिक है, द्वितीयक है, तो ये तमाम चीज़ें मैं आपको डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है ना। उसका भाषा का विकास कैसे होता है, बच्चा कितनी उम्र में, कितने समय में बच्चा पहला शब्द बोलना शुरू करता है, बच्चे का पहला दांत कितने महीने में आ जाता है, है ना, बच्चे का जन्म के समय भार कितना होता है, उसकी लंबाई कितनी होती है, ये तमाम चीज़ें आपको बताई जाएंगी। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, बहुत सुरक्षित हाथों में आप हैं, बहुत अच्छे से आपका सिलेबस करवाया जाएगा। ये साइकोलॉजी आपकी ऐसे ही हो जाएगी, बिल्कुल बड़े आसान, बड़े आसान तरीके से हो जाएगी, यू डोंट वरी. चलिए नेक्स्ट देखिएगा, शैशव अवस्था में शिशु, शिशु कह के पुकारा जाता है बालक को, और बाल्यावस्था में बालक या बालिका से के नाम से पुकारा जाता है। अगर वो मेल चाइल्ड है तो उसे बालक कहेंगे, और अगर वो फीमेल चाइल्ड है तो बालिका के नाम से पुकारा जाएगा। किशोरावस्था में उसे किशोर या फिर किशोरी के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। अब ये मानव विकास की जो अवस्थाएं हैं प्रमुख, इसमें भी मनोवैज्ञानिकों के मत शामिल हैं भाई।
तो यहाँ पे भी हम मनोवैज्ञानिकों के मत शामिल करके आपको पढ़ा रहे हैं और उसके बाद में हम आपको बताएंगे इन जनरल, यानी जो हमारा बाल विकास है वो जनरल में क्या कहता है और टेट उसको क्या मानता है। तो चलिए इसी प्रकार हम इसके मनोवैज्ञानिक के परिप्रेक्ष्य में पढ़ लेते हैं। मानव विकास विकास की विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरता है। विकास की प्रत्येक अवस्था विकासात्मक मनोविज्ञान के अध्ययन का महत्वपूर्ण विषय है। इनमें से कुछ प्रमुख अवस्थाओं का विवरण निम्नलिखित है। सबसे पहले गर्भावस्था देख लीजिए आप। प्राय प्राय गर्भावस्था नौ माह या 280 दिनों तक रहती है। इस अवस्था को गर्भाधान से शिशु जन्म तक की अवधि को माना जाता है। गर्भावस्था में विकास की गति तीव्र होती है। शरीर के सभी अंगों की आकृतियों का निर्माण इस काल में हो जाता है। गर्भावस्था का विकास मां के खान पान से अधिक प्रभावित होता है। अध्ययन की दृष्टि से संपूर्ण गर्भावस्था को तीन भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहले देखिएगा नंबर एक पे डिंबावस्था, ठीक है, उसको हम बायोलॉजी में जर्मिनल स्टेज भी कहते हैं। यह अवस्था गर्भाधान से दो सप्ताह तक रहती है। इसका आकार अंडे के समान होता है और यह इधर-उधर नलिका में तैरता रहता है जो माँ के गर्भाशय तक जाती है। गर्भनाल के द्वारा माँ के रुधिर प्रवाह से डिंब अपना आहार प्राप्त करता है, ठीक है। तो ये डिंबावस्था के बारे में है। अब देखिएगा नंबर दो, पिंडावस्था, ठीक है। यह अवस्था तीसरे सप्ताह से दूसरे महीने के अंत तक रहती है। इस अवस्था में गर्भ पिंड मानव आकृति धारण कर लेता है। इसमें विकास गति तीव्र होती है। छः सप्ताह का गर्भपिंड होने पर उसमें हृदय की धड़कन प्रारंभ हो जाती है। सियानुमंडल, तो सियानुमंडल का मतलब होता है शारीरिक विकास, ठीक है। ज्ञान तंतु, त्वचा, ग्रंथियां, बाल, फेफड़े, जिगर, सांस नली आदि का निर्माण हो जाता है। इस अवस्था में गर्भनाल में फैलाव आ जाता है, ठीक है। आगे देखिएगा भ्रूणावस्था। यह अवस्था तीन माह से नौ माह तक रहती है। इस अवस्था में किसी नवीन अंग का विकास नहीं होता, बल्कि पिंडावस्था में निर्मित अंगों का विकास होता है। इस अवस्था में मानव शिशु की आकृति का पूर्ण विकास हो जाता है, ठीक है। चलिएगा अब हम इसी क्रम में देख लेते हैं स्टूडेंट्स आगे शैशव अवस्था। कुछ मन, कुछ मनोवैज्ञानिकों के अनुसार जन्म से लेकर पंद्रह दिन तक की अवस्था को शैशव अवस्था कहा गया है, क्योंकि मनोवैज्ञानिकों का अंत है ये, सॉरी मनोवैज्ञानिकों का तथ्य है स्टूडेंट्स, ये जो मनोवैज्ञानिक हैं ये उनके बारे में उनका मत है ये, ठीक है। चलिएगा इस अवस्था को समायोजन की अवस्था भी कहा जाता है। उसकी उचित देखभाल के द्वारा नए वातावरण के साथ समायोजन माता-पिता के देख रेख में ही होता है, ठीक है, इसका ये मतलब है। अब देखिए बचपना अवस्था यानी बेबीहुड उसे हम बोलते हैं, ठीक है, बचपना अवस्था बेबीहुड। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर यह अवस्था दो सप्ताह से होकर दो वर्ष तक चलती है। यह अवस्था दूसरों पर निर्भर होने की होती है। संवेगात्मक विकास की दृष्टि से इस अवस्था में बच्चे के भीतर लगभग सभी प्रमुख संवेग जैसे प्रसन्नता, क्रोध, हर्ष, प्रेम, घृणा आदि विकसित हो जाते हैं। यह अवस्था संवेग प्रधान होती है। ये तो मैं आपको एक हल्का सा इसका ब्रीफ दे रहा हूँ इंट्रोडक्शन, अदरवाइज संवेग बच्चे के अंदर किस तरीके से डेवलप होते हैं और बचपन में जन्म के समय संवेग किस रूप में पाया जाता है और संवेग क्या होता है, ये तो डिटेल में मैं आपको टीच करूँगा। यहाँ तो बस एक हल्का सा ये प्रीव्यू मिल रहा है आपको, ठीक है। चलिएगा, बाल्यावस्था चाइल्डहुड। यह अवस्था शारीरिक व मानसिक विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण होती है। अध्ययन की दृष्टि से इसे दो भागों में बांटा गया है। पूर्व बाल्यावस्था ये दो से छः वर्ष मानी जाती है या तीन से छः वर्ष भी मानी जाती है ये, ठीक है। उत्तर बाल्यावस्था सात से बारह वर्ष, ये मैंने आपको बताया था, ये अर्ली और ये लेट चाइल्डहुड बताया था ना, जी हाँ। इस अवस्था में बालकों में जिज्ञासा प्रवृत्ति अधिक हो जाती है, जिससे वह अपने माता-पिता शिक्षकों से तरह-तरह के सवाल करता है। बाल्यावस्था में बालकों में समूह प्रवृत्ति का विकास होता है। बच्चे साथियों के साथ रहना, खेलना अधिक पसंद करता है। ये बहुत ही ब्रीफ इंट्रोडक्शन है स्टूडेंट्स। असली कहानी तो जब मैं आपको शैशव अवस्था पढ़ाना स्टार्ट करूँगा, बहुत ही वाइड टॉपिक है, बहुत डिटेल में मैं आपको टीच करूँगा। ये मत समझिएगा कि इतना ही बता दिया गया है। बाल्यावस्था कम से कम ये मानो दस पेज का टॉपिक है, वो मैं आपको बहुत डिटेल में टीच करूँगा, ठीक है। अब देखिएगा वही संधि, इसका मतलब क्या है, ये ये प्यूबर्टी है, ये क्या होती है इसको देख लेते हैं। वही संधि बाल्यावस्था और किशोरावस्था को मिलाने में सेतु का कार्य करती है। तो देखिएगा कई बार पेपर में क्वेश्चन आ जाता है कि बाल्यावस्था और किशोरावस्था दोनों को मिलाने के बीच में जो संधि होती है वो कौन सी होती है, वही संधि होती है, ठीक है। यह अवस्था बहुत कम समय की होती है, लेकिन शारीरिक विकास की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण अवस्था होती है। इस अवस्था की प्रमुख विशेषता होती है यौन अंगों की परिपक्वता का विकास। बालिकाओं में यह अवस्था सामान्यतः ग्यारह से तेरह वर्ष के बीच प्रारंभ हो जाती है और बालकों में बारह से तेरह वर्ष के बीच, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट देखिए, किशोरावस्था। यह अवस्था तेरह वर्ष से प्रारंभ होकर इक्कीस वर्ष तक चलती है। इस अवस्था को अध्ययन की दृष्टि से दो भागों में बांटा गया है। एक तो पूर्व किशोरावस्था अर्ली एडोलसेंस और तेरह से सोलह उत्तर किशोरावस्था लेट एडोलसेंस। बताया था ना मैंने आपको, उत्तर लेट होता है और ये आपका अर्ली पूर्व होता है, और इसको माना गया है तेरह से तेरह से सोलह वर्ष, ठीक है ना, अर्ली को, अर्ली एडोलसेंस को, और लेट एडोलसेंस को माना गया है कितना, सत्रह से इक्कीस। तो ये आप इस आंकड़ों को याद रखिएगा, कई बार पूछ लेते हैं कि जो अर्ली एडोलसेंस है वो थर्टीन टू सिक्सटीन ईयर्स और जो लेट एडोलसेंस है वो मानी जाती है सेवनटीन टू ट्वेंटी वन। इस अवस्था में बालकों में समस्या की अधिकता कल्पना की अधिकता और सामाजिक स्थिरता होती है। इस समय किशोरों को शारीरिक एवं मानसिक समायोजन में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। शारीरिक और मानसिक परिवर्तन के फलस्वरूप उनके संवेगात्मक, सामाजिक और नैतिक जीवन का स्वरूप परिवर्तित हो जाता है। ये प्रौढ़ावस्था, अडल्टहुड बोलते हैं उसे इंग्लिश में, और ये किशोरावस्था के बाद 21 से 40 वर्षों की अवस्था प्रौढ़ावस्था कहलाती है। इस अवस्था में व्यक्ति अपने जीवन के लक्ष्यों को पाने की कोशिश करता है। यह पारिवारिक जीवन में प्रवेश की अवस्था है। ठीक है, चलिएगा अब इसके बाद में देखिएगा स्टूडेंट यहाँ पर वृद्धावस्था। जीवन की अंतिम अवस्था वृद्धावस्था है, जो 60 वर्ष से प्रारंभ होकर जीवन के अंत अंतिम समय तक मानी जाती है। यह अवस्था ह्रास की अवस्था होती है। इस अवस्था में शारीरिक व मानसिक क्षमताओं का ह्रास होने लगता है, स्मरण शक्ति कम होने लगती है। तो इसको इन्होंने लक्षण बताए हैं वृद्धावस्था के। अब यहाँ से हम शुरू कर लेते हैं गर्भावस्था, थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं इसको। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में K V S D S S B में आते हैं, क्योंकि हर परीक्षा को हर परीक्षा को दृष्टिकोण में रखते हुए ये वीडियोज़ बनाई जा रही हैं। केवल एक ही पेपर को टारगेट नहीं किया जा रहा है। आप, आप अलग-अलग साइकोलॉजी कहाँ कहाँ पढ़ेंगे, इसलिए आपको साइकोलॉजी कंप्लीट पढ़ा दी जाएगी और इस तरीके से पढ़ाई जाएगी कि आप कोई भी एग्ज़ाम देंगे, चाहे वो टेट का हो, के वी एस हो, डी एस एस बी हो, दुनिया का कोई भी एग्ज़ाम, ये साइकोलॉजी आप पढ़ लीजिएगा। जितनी भी वीडियोज़ मैं आपको दे रहा हूँ यहाँ पे, इससे आपका हर एग्ज़ाम आसानी से हल हो जाएगा, कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं आपका। चलिए, तो गर्भावस्था का समय माना जाता है 280 दिन, या सप्ताह में कई बार पूछ लेते हैं तो 40 दिन, और महीने में 9 माह। ठीक है, मानव की, मानव का विकास प्रारंभ इसी अवस्था से प्रारंभ होता है। गर्भावस्था के दौरान शिशु का क्रियाकलाप गति, यानी 14 दिन तक वो बीजावस्था में रहता है और 14 से 60 दिन तक ये भ्रूणावस्था मानी जाती है। और ये बाल विकास की अवधारणा है स्टूडेंट्स, जो इन जनरल आती है एग्ज़ाम में, और एग्ज़ाम के क्वेश्चन से ही ये तथ्यों को उठाया गया है। ठीक है, जो एग्ज़ाम में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं वहीं से इन तथ्यों को उठाया गया है, इसलिए इन तथ्यों के ऊपर हम गारंटी ले सकते हैं। क्लियर, ये किताबों से नहीं उठाए हुए हैं। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा स्टूडेंट्स, इस अवस्था में शिशु के ऊपर माता पिता के रहन सहन, कलेश व व्यवहार का बहुत ही प्रभाव पड़ता है। ठीक है ना, इस अवस्था में, भ्रूणावस्था में। आगे देखिएगा, ये पॉइंट वन, पॉइंट टू और पॉइंट तीन देखिएगा। तीन सप्ताह, तीन सप्ताह में आँख, त्वचा, मांसपेशियाँ व मस्तिष्क का निर्माण होना शुरू हो जाता है तथा अपरा प्लेसेंटा के माध्यम से माँ से पोषक तत्व प्राप्त करना प्रारंभ कर देता है शिशु। ठीक है, छः सप्ताह में देखिएगा, छः सप्ताह में हृदय धड़कना शुरू हो जाता है, हृदय सक्रिय हो जाता है, क्रियाशील व सबसे अधिक व्यस्तम अंग माना जाता है हृदय को। और हृदय की जो धड़कन होती है, जो मेडिकली डॉक्टर्स ने अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट के अनुसार बताया है, उनका कहना है कि 150 से 170 की जो है हार्ट बीट रहती है, बहुत तेज़ी से धड़कता है। ठीक है ना, बच्चे का क्या हृदय। ठीक है बच्चों, आगे देखिएगा, सात सात सप्ताह में हलचल व गति शुरू हो जाती है सात सप्ताह में, और चौदह सप्ताह में बच्चा छींकना निगलना शुरू कर देता है। और इसी इसके संदर्भ में मैकडूगल मनोवैज्ञानिक क्या कहते हैं, ये भी एक पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है। मैकडूगल के अनुसार यहीं से मूल प्रवृत्तियाँ प्रारंभ हो जाती हैं, ठीक है। और तीन माह में आँख, त्वचा, मस्तिष्क का निर्माण होना शुरू हो जाता है और पाँच माह में सिर पर बाल आने शुरू हो जाते हैं और सात माह में जे एस रोस कहते हैं कि इस अवस्था में शिशु का सपना देखना शुरू हो जाता है। देखिए, हालांकि सभी मनोवैज्ञानिक इस, इनकी इस मत से सहमत नहीं है कि भाई वो सपने कैसे देख लेगा, लेकिन इनका मानना है, इनका मत है ये, मतलब रोस मानते हैं। तो अगर पेपर में आए कि भाई किसके अनुसार सात महीने में बच्चा सपना देखना शुरू कर देता है, तो जे एस रोस के अनुसार। तो ये मत है, सबके अपने अपने मत हो सकते हैं, राइट, ठीक है ना। ये कोई ऐसा नहीं है कि ये यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है जो यहाँ पे दिया गया है, ये तो एक व्यक्ति का मत आपके सामने रखा गया है, ठीक है ना। चलिएगा कि यह शिशु की सर्वाधिक क्रियाशील अवस्था होती है और कई शिशु सात माह में भी जन्म ले लेते हैं, इसीलिए उन्हें सतवासा भी कहा जाता है, ठीक है। तो किसके अनुसार है ये मत? तो सात महीने के बारे में जो बताया है वो रोज साहब ने बताया है कि बच्चा जो है माँ के गर्भ में ही सपना देखना शुरू कर देता है और उनका ये मानना है कि कई बच्चे सात महीने में भी जन्म ले लेते हैं और ऐसे बच्चों को सतवासा भी कहा जाता है, ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा है कि जो आठ माह की अवस्था होती है रोज़ के अनुसार वो निष्क्रिय अवस्था होती है, ये बहुत ही जटिल अवस्था मानी गई है और नाइन माह में इस संपूर्ण विकास की अवस्था गर्भावस्था कहा गया है। ओके, अब मैं आपको एक चिकित्सकीय अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट के अनुसार कुछ तथ्य रखता हूँ आपके बीच, वो देखिएगा, ठीक है। ये पीडियाट्रिशियन है एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट, उनकी एक रिपोर्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये मेडिकली कुछ तथ्य आपके सामने रखे जा रहे हैं और यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे गए हैं और बिल्कुल एक्यूरेट तथ्य आपके सामने हैं। देखिएगा स्टूडेंट, उन्होंने कहा कि गर्भावस्था में हृदय की धड़कन लगभग 150 से 170 बीपीएम होती है। बीपीएम का मतलब होता है बीट पर मिनट, ठीक है। चलो, शैशव अवस्था में 130 से 140 बीपीएम होती है बीट पर मिनट, और किशोरावस्था में बहत्तर बहत्तर बीपीएम होती है। मतलब बच्चे का किशोरावस्था में जो दिल की धड़कन होती है वो कितनी होती है बोलो, बहत्तर बीट पर मिनट। और नवजात शिशु का भार जो होता है, चलिए इसी क्रम में आपको आगे बताते हैं। नवजात शिशु का भार भारत में औसत ढाई किलो से साढ़े तीन किलोग्राम माना जाता है, जबकि अमेरिका में लगभग आठ पाउंड माना जाता है और एक पाउंड जो होता है स्टूडेंट्स वो चार सौ सत्तावन ग्राम का माना जाता है। क्लियर? इसीलिए आठ पाउंड वहाँ अमेरिका के अनुसार है। कई बार एक बार पेपर में पूछा हुआ था कि भारत और अमेरिका के हिसाब से बताइए बच्चे का वज़न कितना होता है जन्म के समय, ठीक है। तो ये रहता है छः से सात पाउंड के बीच में यहाँ पे इंडिया में, और अमेरिका में रहता है ये आठ या साढ़े आठ भी रहता है वहाँ पे, ठीक है, इतना रहता है। आगे देखिएगा, भ्रूणावस्था में भ्रूण की जो लंबाई होती है लगभग वो 18 से 20 इंच मानी जाती है और जन्म के समय भी शिशु की लंबाई कितनी होती है? 18 से 20, ठीक है। और अगर ये सेंटीमीटर में पूछे तो ये इक्यावन सेंटीमीटर तो मानी जाती है जो बालक होता है, और जो बालिका होती है उसकी मानी जाती है पचपन पॉइंट फाइव, यानी आधा इंच जो लड़की होती है उसकी कम मानी जाती है। तो इस आंकड़े को आप नोट कर लें कि इक्यावन सेंटीमीटर, ठीक है, सॉरी इक्यावन सेंटीमीटर मानी जाती है बालक की, और बालिका की मानी जाती है पचपन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर में इक्यावन और पचपन पॉइंट फाइव, और अगर ये आपसे इंच में पूछेगा तो ये अट्ठारह से बीस के बीच में, और यहाँ पे अट्ठारह से बीस के बीच में रहेगी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे चलिएगा। बाकी तो जब मैं आपको शैशव अवस्था के बारे में टीच करूँगा तो वहाँ शारीरिक विकास कैसे होता है वो सारी बातें आपको बताई जाएंगी, मस्तिष्क का भार है, दांत हैं, वो सब चीज़ें आपको बताई जाएंगी, डोंट वरी, ठीक है। आगे चलिएगा। आगे देखिएगा, जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का जो भार होता है वो 300 से 350 ग्राम माना जाता है। ये तो एक अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट के अनुसार मैं आपको आंकड़े दे रहा हूँ स्टूडेंट, जो एक डॉक्टर ने बताया है, ठीक है। तो जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का जो भार है, एक मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार उन्होंने बताया है कि 300 से 350 ग्राम रहता है, ठीक है ना। जबकि आपको किताबों में कहीं 400 मिलेगा, 450 मिलेगा, तो वो सब गलत है। और पेपर में क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, उनसे भी हमने मैच किया है इन्हें आंकड़ों को। इसीलिए बड़ी सोच समझ के और बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपके बीच इन आंकड़ों को रखा है, जिससे आपको किसी प्रकार की कोई असुविधा ना हो। क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं, जितनी आप किताबें पढ़ेंगे आपको सब में अलग अलग मिलेगा, जितने टीचर से आप पूछेंगे वहाँ भी सब अलग अलग बताएंगे, तो आप कन्फ्यूज़ हो जाएंगे। आप तो इसी चक्कर में लगे रहेंगे, यार वो सर तो तीन सौ बता रहे थे, उन मैडम ने तो ढाई सौ बताया था, किताब में तो ये है, तो ऐसे तो आपका सब माइंड डिस्टर्ब हो जाएगा। तो इसीलिए आपको किसी को नहीं मानना है, आपको सिर्फ जो डॉक्टर है मेडिकल, उससे बड़ा तथ्य है इसके बारे में आपको कोई दे नहीं पाएगा, ठीक है। इसको मानिए, ये फाइनल है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा, जबकि वयस्क के मस्तिष्क का जो भार होता है लगभग वो साढ़े साढ़े तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम माना जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो जन्म के समय कितना होता है, तीन सौ या साढ़े तीन सौ, और वयस्क का कितना होता है, चौदह सौ, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिएगा अब हम नेक्स्ट यहाँ पे कुछ इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं स्टूडेंट्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ गए हैं। चलिएगा पहला क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट्स, आपकी स्क्रीन पर ये रहा। रॉस के अनुसार शैशवा अवस्था मानी जाती है। अब देखिए, जब आपको मैंने रॉस के बारे में पढ़ाया था तो ये मानते थे एक से तीन वर्ष, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर वन का बी ऑप्शन ठीक होगा। इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे मनोवैज्ञानिक का नाम दे के पूछा है, तो आपको यही बताना होगा, ठीक है। हरलोक के अनुसार शैशव अवस्था का काल कितना माना गया है? उन्होंने जन्म से दो सप्ताह माना था। देखो ये है यहाँ पे ऑप्शन, जन्म से दो सप्ताह, ये तो आपको लर्निंग करना पड़ेगा, ठीक है। शैले के अनुसार बाल्यावस्था का काल कितना माना गया था, पता है आपको? मैंने आपको टीच किया था, ये पाँच से बारह वर्ष माना, देखो कहाँ है, पाँच से बारह वर्ष माना गया था, ठीक है। और बाल विकास के अनुसार शैशवावस्था का काल कितना माना गया है? अगर मैं बाल विकास की बात करूंगा तो वो जन्म से पाँच वर्ष देखो जन्म से पाँच वर्ष दिया हुआ है ना इन्होंने, राइट, और यहाँ पे इन्होंने एक से छः दिया हुआ है। अगर यहाँ पे जन्म से छः होता तो ये दोनों ही सही हो जाते, है ना। तो यहाँ पे जन्म से पाँच वर्ष माना गया है, ये ठीक है आपका, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे इस तरीके से आप कर लीजिएगा। बाल्य अवस्था का काल माना गया है। अब यहाँ पे देखो किसी वैज्ञानिक का नाम नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे एक जनरल, तो अब आपको बाल विकास के नियम को फॉलो करना है, मतलब सामान्य नियमों को, ठीक है। तो आप बताइए, सामान्य मैंने आपको बताया था, अगर आपने मेरी बात को ध्यान से पढ़ा हो तो मैंने पाँच से बारह बताया था, आपको बताया था ना। तो बाल्यावस्था का काल पाँच से बारह वर्ष माना जाता है, ये ठीक हो गया। और किशोरावस्था का बताइएगा कितना बताया था मैंने, तेरह से अट्ठारह बताया था ना, तो ये थर्टीन टू एटीन ईयर्स माना जाता है। ये बाल विकास की बात है क्योंकि यहाँ पे मनोवैज्ञानिक का नाम शामिल नहीं किया गया है, तो फिर आपको जनरल आंकड़े को फॉलो करना है, ठीक है। चलिएगा अब इसके बाद में देखिएगा यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर सेवन है आपकी स्क्रीन पर। गर्भाधान से दो सप्ताह तक की अवस्था को कहा जाता है, ये पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है आपका, उसको डिम्बा अवस्था कहा जाता है। और तीन माह से नौ माह तक की जो अवस्था है उसे क्या कहते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ, उसे भ्रूण अवस्था कहा जाता है। और पूर्व बाल्य अवस्था कब से कब तक मानी जाती है बताइएगा। पूर्व की मैं बात कर रहा हूँ, मैंने बताया दो से छः माना जाता है, कई बार इसको तीन से छः मानते हैं, तो यहाँ पे वो वाला ऑप्शन तो है नहीं, तो यहाँ पे दो से छः वाला ऑप्शन ठीक होगा, राइट। और बाल्यावस्था और किशोरावस्था को मिलाने का कार्य कौन करती है, कौन सी अस्थि करती है, तो ये वह्य संधि करती है। भाई इतना सा ये क्वेश्चन आता है पेपर में, तो ये इन दोनों के बीच की होती है, ठीक है, ये वह्य संधि, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिएगा अब अगला क्वेश्चन देखिएगा आप, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन, विकास क्रम के आ, सही क्रम को छाटिए। तो आपको ना सही क्रम बताना है यहाँ पर। तो देखिएगा गर्भावस्था, बाल्यावस्था, तो गर्भावस्था के बाद बाल्यावस्था कहाँ से आ गई, ये तो गलत हो गया। गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, तो यही सही होगा, क्योंकि यहाँ पे बाल्यावस्था थोड़ी ना होती है पहली, प्रौढ़ावस्था पहले नहीं होती है। तो पहले तो गर्भावस्था के बाद शैशवावस्था आएगी, फिर बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था, फिर प्रौढ़ावस्था आएगी, अडल्टहुड, ठीक है ना। तो इसका मतलब ग्यारहवें का क्वेश्चन नंबर बी ठीक होगा। बहुत ही आसान होता है, एक बार आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ फिर तो बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है साइकोलॉजी, बहुत ईजी, इससे ईजी तो कोई सब्जेक्ट ही नहीं है स्टूडेंट, इतना आसान, बहुत ईजी, बहुत सिंपल, कुछ भी नहीं है इसमें तो। पूर्व किशोरावस्था उत्तर किशोरावस्था के संदर्भ में सही विकल्प चुनिएगा। देखिए इसका मतलब पूर्व का मतलब क्या हुआ, अर्ली, उत्तर का क्या मतलब हो गया बताइए, उत्तर का मतलब लेट हुआ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह का देखो, मैंने आपको बताया था ना तेरह से सोलह और सत्रह से इक्कीस, यही वाला ऑप्शन ठीक हो गया। ये बारह से तेरह और अट्ठारह से बीस कैसे हो जाएगा, ये तो गलत है, है ना। चलो, तो गर्भ में हृदय की जो हृदय धड़कना प्रारंभ किस अवधि में होता है, तो ये छः सप्ताह में है जो एक रिपोर्ट के अनुसार है, और ये पेपर में भी आया हुआ है, बिल्कुल सही है ये, हंड्रेड परसेंट करेक्ट। शैशवावस्था में जो हृदय की धड़कन होती है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिएगा वो कितनी है, बताइए कितनी है, वो एक सौ तीस से एक सौ चालीस बीपी होती है, बिल्कुल सही है। भारत में देखो, इसे उन्होंने पूछा, ये भी पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है आपके, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये।
देखो, मैं आपको ना क्वेश्चन भी इसलिए करवा रहा हूँ कि वो जो आंकड़े आपको बताए गए हैं जिससे कि वो क्लियर हो जाए आपको। अगर उसने भारत का नाम दे दिया है तो आप समझ जाना, फिर ये आपको यहाँ पे आठ से नौ वाले को तो हटा ही देना है, तो यहाँ पे छः से सात पौंड माना गया है। क्लियर? जन्म के समय शिशु की जो लंबाई होती है वो कितनी मानी गई है बताइएगा। देखो पंद्रह से पच्चीस नहीं, बीस से तीस नहीं, तो यहाँ पे ना अट्ठारह से इक्कीस इंच के बीच मानी गई है, ये ठीक है। और सेंटीमीटर में अगर मैं बात करूँगा तो इक्यावन लड़के की, मतलब जो बालक होता है, और बालिका की कम होती है, ठीक है ना, आधा सेंटीमीटर, तो पचपन पॉइंट फाइव हो जाएगी, ठीक है। जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना माना गया है, जल्दी से बताओ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर मुझे। हाँ, तीन सौ ग्राम माना गया है, है ना। और कई बार पेपर में साढ़े तीन सौ ही मिल जाएगा, तो तीन सौ और साढ़े तीन सौ दोनों ऑप्शन ठीक होंगे, ठीक है। ये के वी एस का क्वेश्चन है ये, और टेट के एग्जाम में साढ़े तीन सौ दे रखा था यूपी टेट में, तो ये, ये वहाँ पे वो सही था। तो यहाँ पे अगर पेपर में अगर आपको साढ़े तीन सौ भी ऑप्शन मिल जाए तो ये वाला ऑप्शन भी आपका क्या होगा, ये वाला भी करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए, तो गर्भ में, लेकिन साढ़े तीन सौ यहाँ ऑप्शन नहीं है। चलिए, गर्भ में आँख, त्वचा, मांसपेशियां और मस्तिष्क का निर्माण किस अवधि में प्रारंभ हो जाता है? क्वेश्चन नंबर एटीन बताइए भाई। लगभग तीन से चार सप्ताह में आरंभ हो जाता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन होगा। और जे एस रोस के अनुसार शिशु गर्भ की किस अवस्था में सपना देखना प्रारंभ करता है? सात महीने में, है ना, क्योंकि उन्होंने ही तो बताया था कि अगर सात महीने में किसी बच्चे का जन्म हो जाता है तो ऐसे बच्चे को सतवासा भी कहा जाता है। कौन? रॉस, जे एस रोस साहब ऐसा मानते हैं। गर्भावस्था की जो अवधि है वो कितनी मानी जाती है? कितनी मानी जाती है? दो सौ अस्सी दिन मानी जाती है दिनों में, है ना। चलिएगा, तो इस वीडियो में इतना ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाएंगे शैशवावस्था के बारे में। Thank you so much students, आप इन वीडियोज़ को देखते रहिएगा और इनकी प्रैक्टिस करते रहिएगा। All the best.